दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा है, मैं आपको ये तरीका बता रहा हूँ। इसको बड़ा ही सीक्रेट है और सभी घरों में उपलब्ध है और बिल्कुल ज़ीरो रुपये में आपका जो है माल बन के तैयार हो जाएगा और ये सेहत के लिए फ़ायदा भी करेगा। ऐसी बात नहीं है, नुकसान नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है कि इसमें कोई नुकसान करेगा, लेकिन हाँ, आप बिल्कुल मस्त और स्वस्थ रहेंगे। क्या तरीका है, क्या क्या है, किस तरीके से पूरा डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। और मैं देसी या इंग्लिश कोई भी शराब पीने के लिए आपको नहीं कहूँगा कि आप ये पीजिए वो पीजिए, क्योंकि वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, आपको भी पता है और हमें भी पता है। और कोई भी चीज़ यदि दवा के रूप में यदि खाते पीते हैं तो वो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप उसको डोज ज़्यादा लेंगे, दारू ही है, अगर उसका डोज आप ज़्यादा लेते हैं तो वो आपको नुकसान ही करेगा, ना कि फ़ायदा करेगा। फ़ायदा तो नहीं करता है मेरे हिसाब से, पर नुकसान ही करता है। अगर उसको दवा के रूप में लेंगे, जैसे पाँच एम एल दस एम एल एक ढक्कन पियेंगे तो वो दवा के रूप में काम करेगा, और यदि पूरा शीशी पी जाएंगे तो वो नुकसान ही करेगा और आपका किडनी किडनी पता नहीं क्या क्या फेल करेगा। अगर हंसी आ रही है तो प्लीज़ <laughs> एक लाइक कर दीजिएगा। और जो मैं आज तरीका बता रहा हूँ वो बिल्कुल घर पे आप ज़ीरो रुपये में, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, यदि आ, बिल्कुल आसान है यार, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप सजेस्ट मैं यही करूँगा कि आप घर पर लॉकडाउन में आप जो ढूंढ रहे हैं वो नहीं मिलेगा बाहर, और इसको यूज कीजिए। ये सेहत के लिए भी ठीक है और ये मज़े के लिए भी ठीक है। तो चलिए हम बताते हैं कि क्या-क्या चीज़ है और क्या-क्या चीज़ मैंने अपने, अपने पास सामग्री रखा हुआ है। तो देखिए, मैंने ये ग्लास, एक, एक गिलास पानी भरा हुआ, ये दही है, ये थोड़ा ही बचा है अभी तो ख़त्म हो चुका है, मतलब दही है, ये भैंस की दही है। और ये खाली एक मैंने ये रखा हुआ है, और ये जो है चीनी है, ठीक है। ये चीज़ है जो घरों में, हर किसी के घरों में आसानी से मिल जाता है और उपलब्ध है। तो मैं देखिए मैं क्या करता हूँ, किस तरीके से बनाने का जो विधि है वो किस तरीके से बना करके, और इसको मतलब एकदम मस्ती वाली पूरा इंटरटेनमेंट जिसमें मज़ा आएगा, आप पूरे जोश और मतलब जोश और जुनून दोनों आप में भर देगा, एनर्जी एक भर देगी और एक ताकत भी भर देगा, ठीक है। और आपको मतलब दारु का बाप बन जाएगा ये, ठीक है, अगर आप इसको सही से इस्तेमाल करके पियेंगे तो। और सेहत का ये बिल्कुल नुकसानदायक नहीं है क्योंकि ये केमिकल है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस जो कटोली में ये चीज़ पड़ा है इसको मैं इसमें रख रहा हूँ। ये देखिए, मैं आपको दिखाने के लिए बना रहा हूँ। आपके पास दही अगर ज़्यादा है तो, अगर ये जैसे मान लीजिए कटोला था ये, इसको अगर फुला फुल है तो भी बढ़िया चलेगा। और ये जो है ये पानी है, एक गिलास पानी है, इसको मैंने इसमें डाल देता हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसमें डाल दिया पानी। और जो चीनी है, जो घरों में चीनी होती है शुगर, वो ज़्यादा नहीं डालना है, बस आप देख सकते हैं ये चीनी मैंने डाल रहा है इसमें, मतलब चम्मच से अगर डालेंगे तो पूरा फुल चम्मच इसमें आप डाल दीजिए, ठीक है। अब इसको चम्मच से नहीं हिलाना है, अगर आप इसको चम्मच से हिलाएंगे फिर तो ये काम ख़राब हो जाएगा। आप इसको ऐसे ही हाथ से पकड़ करके धीरे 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 इसको मिला लीजिए। और अगर इससे भी संभव नहीं है तो ये जो मैंने आपको दिखाया था इधर जो कटोला था एक, इसमें आप इसको डाल लीजिए, ठीक है, ऐसे करके डाल लीजिए।
और फिर ऐसे करके, फिर इसको ऐसे करके इसमें डालिए, ठीक है। और देखते रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि मैं इसमें क्या-क्या चीज़ डाल रहा हूँ। और बिल्कुल आसान है, घर पे आप आराम से बना सकते हैं और पी करके आप मस्त नींद आएगी और मस्त मतलब बात करने में लोगों को अच्छा लगेगा। अगर आप आ, संतुष्ट रहेंगे, दिल आपका खुश रहेगा, पेट भी ठंडा रहेगा, कोई किसी तरह का कोई बीमारी नहीं होगा। मैं ये जानता हूँ क्योंकि मैं ये हम लोग पीते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, छोटा बड़ा इंसान कोई भी पी सकता है, इसमें कोई नुकसानदायक चीज़ नहीं है, ठीक है। तो इस ये चीज़ अब मान लीजिए, अब जैसे कि है ये तैयार हो गया, अब अब ये पीने योग्य हो गया है। और अगर दही, अब असली बात अब मैं आपको बता रहा हूँ, अगर दही दो दिन का है, तीन दिन का है, मतलब खट्टा दही है, तो उसमें आप चीनी डाल करके और पीजिएगा, जितना खट्टा रहेगा उतना ज़्यादा आपको एक शक्ति, एक एनर्जी, एक ताकत मिलता है और मतलब मस्ती रहती है, एक नींद भी अच्छी आती है। अगर नींद नहीं आती है आपको तो पियेंगे तो नींद भी अच्छी आएगी। और ये दारू का बाप है, मैं सही कह रहा हूँ, ये दारु का बाप है और इसको पीने से आपके सेहत में नुकसान कुछ नहीं होगा, जहाँ तक कि फ़ायदा ही होगा। इसमें इतने बैक्टीरिया कीटाणु होते हैं जो मतलब फ़ायदेमंद कीटाणु होते हैं, जो हमारे शरीर में जा कर के अलग-अलग तरीके से एनर्जी और पॉजिटिविटी, ताकत का काम करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ यदि आप दारू पीने की आदी हैं, दारू पीना चाहते हैं, तो इस लॉकडाउन के समय में आप लस्सी, ये से लस्सी, लस्सी भी बोल सकते हैं इसको, ये दारू तो नहीं है, आप लस्सी भी बना करके ऐसे पी सकते हैं। मैं दारू का रिकमेंड नहीं करता कि आप लोग दारू पीजिए, क्योंकि दारू सेहत के लिए हानिकारक होता है। अगर यदि आप इस तरह से घर में आप लस्सी पियेंगे तो आपका जो दारू की जो लत है वो भी इसमें कंट्रोल में रहेगा और आप नशे, मतलब मैं नहीं कह सकता कि इसमें नशा है, क्योंकि नशा नाम की तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन आप मस्त रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे, अच्छे रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ समझ गए होंगे। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप ऐसा बनाकर पीना चाहते हैं, पूरे डिटेल्स में चाहते हैं, तो मुझे कमेंट भी कीजिएगा। मैं एक बढ़िया सा वीडियो में पी के भी दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे क्या करना होता है पूरा डिटेल्स में। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ समझ गए होंगे। अच्छी लगे तो लाइक करके एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि मैं इस तरीके नए नए टॉपिक आपको देता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।